विभोर के साथ अप्यार की खबरों से नेहा को आया गुसा, बोली अपनी बेटी बेहन के साथ ऐसा ही करेंगे, अपनी आवाज और गानों से सब कुद धीवाना कर चुकी नेहा ककर, इमाश कोहली से ब्रेक अप के बाद डिप्रेशन में चली गई थी, नेहा ककर फिर एक बा पीते दिनों ऐसी खबरें आई की नेहा ककर, इंडियन आइडल कंटेस्टेंट फिभोर पर आशर को डेट कर रही है, इस खबर पर नेहा का गुस्था फूटा है, नेहा ने कहा कि किसी को इतना बुरा मत महसूस करवाओ कि वो अपनी जान लेने के बारे में सोचने लगे, नेहा ने अपनी इंस्टाग्राम स्टोरी पर लिखा जब मैं यहा लिख रही हूँ, उस समय मेरी शारीरे को और मानसिक दशा सही नहीं है, लेकिन मुझे बोलना पड़ेगा, आपको पता है उन्हें इस बात का एहसास नहीं होता है कि मैं किसी की बेटी और बेहन हूँ, मै यहड तक नहीं सोचते हैं कि इन सब चीजों का किसी की लाइफ पर कितना बुरा प्रभाव पड़ सकता है, वह सेलिब्रिटी है लेकिन इस से पहले वे एक इनसान है, लोगों की परसनल लाइफ और उनके केरेक्टर के बारे में बात करना बंद करिये, इतना बेरहम बंदन उन्हें शर्मिंदा करना बंद करें, इतना मत करों की कोई डिप्रेशन में चला जाए, नेहा ने पोस्ट के आखिर में लिखा, अगर आप किसी के पिता या भाई है तो क्या आप भी अपनी बेटी बेहन के साथ ऐसा ही करेंगे, किसी को इतना बुरा मत महसूस करवाओ कि वो अपनी जान लेने के बारे में सोचने लगे, पीच बंद करों नेहा ककर पिछले चार सालों से बलेवुड एक्टर हिमाश कोहली के साथ रिलेशनशिप में थी जिसके बाद हाल ही में दोनों का ब्रेक अप हो चुका है, इससे पहले बलेवुड लाइफ से इंटर्व्य कि दौरान विभोर ने अपने और निहा ककर के रिष्टे की सच्चाई का खुलासा किया था, विभोर ने कहा मैं अगर विभोर पर आशर हूं तो उनकी वज़े से हूं, उनकी इज़त करता हूं, इसलिए मैं इन अफवाहों पर बोलना भी पसंद नहीं करता, मेरा देमाग खराब होता है, ऐसी बातों को सुनकर हाल ही में दोनों को एक साथ एक इवेंट में देखा गया था, जहां कि कुछ तस्वीरें सामने आई थी, इसके बाद यह अंदाजा लगाया गया कि नेहा ककर और विभोर पर आशर को डेट कर रहे हैं, हाला कि विभोर पहले ही इसे को अरी आफ लहा बताया था